अब हम सिगनल्स को डूण रहे हैं जब हो मिल जाएंगे तो हमें नद्दी की लोकेशन का पाताचा जाएंगे कलेक्टिबली चोवीस आफसर शेहीत हुए हैं इस वक्त पूरा इंडिया पूरा भारत ते शारुखान की जवान मुवी को एक फेस्टिबल की तरह सलिब्रेट करता है शारु का स्क्रीन प्रेजन्स, एटली का डारेक्शन और अनेरोट का म्यूजिक और सभी ने मिलकर इस मास अक्षिन मुवी को सुपर दूपर हिट कर आया है सिर्फ फैन्स को इन विलकी क्रिटिक्स और अन्टी फैन्स फी शारु के फैन बन गए है अब तो शारु को नए हेटर्स की ज़रूरत है क्योंकि उनके पुराने हेटर्स प्लव उनके फैन हो गए है वैसे देखा जाये तो जवान मुवी की स्टोरी बिल्कुल नहीं नहीं है लेकिन उसे प्रेजेंट एक नहीं तरीके से किया क्या है पिशने तीन दिनों से क्रिटिक्स अपना अनालेसिस सामने रख रहे हैं और आट उन्होंने ये सामने लाया है कि जवान का एक क्यारिक्टर बात्मान के क्यारिक्टर से इंस्पायर है है ना चो कहने वाली बार? लेकिन कैसे? तो इससे मुवी के विलन है विट्रे सेटू पती और उनका किरिदार काली एक कम्प्लीटी इंडियन विलन है लेकिन मुवी में अटली ने अनसेवरी माची स्मो विलन मिस्टर डी को दिखाया है उसकी इंस्पिरेशन क्रिस्टोपर नॉलन की The Dark Knight Rises के किरिदार से ली गई है काली भली ही जवान का मेन और और ओरिश्टर विलन हो लेकिन मिस्टर डी का किरिदार जो एक रश्यन माफ्या फार्मी से बिलॉंग करता है और काली के फंज को स्पॉंसर करता है और उसका पॉलिटिकल करियर भी डिसाइड करता है तो वो The Dark Knight Rises से इंस्पायड है अब कौन से किरिदार से इंस्पायड है तो अगर आपने जवान नहीं भी देखी है तो कोई बात नहीं ट्रेलर तो देखा ही होगा और उसमें एक अज्जीब तरह का मास्क पहनने और चीता को अपना पेट बना कर एक फॉर्नर था जिसके साथ काली दील करने की बात करता है और यहाप दो दोष्त काली काला धन तो ले लिया अब देखो दोसरे की स्विस दांक से लेकर आथा हूं बस वीजा का वेट कर रहा हूं, तो जैसे 2 प्लस 24 होता है, वैसे ही दोनों बातों का भी टारिक कनेक्शन बाटता है, और पॉसिबल है कि जवान का दूसरा पात बनेगा, और उसका में विलन होगा मिस्टरी, जिसका फाला धन स्विस बांक से लेनी की बात शारू कर रहे हैं अगर जवान्टू बनती है, तो अभी तो बाढ़ आई है, लेकिन जवान्टू के आने पर सुनामी ही आजाएगी, खेर अब आब बताए क्या फिक साइजए को जवान्टू को लेकर हम पिर मिलेंगे प्लेगे, प्लेगे साथ अच्छिए में आख सुने को बाई पाई